अगले कॉलर हैं हमारे साथ करनाटक से सल्मा स्वागत है आपका अपका से तुछ सवाले कम सब्सक्राइब अलो सर मेरे दो सवाल हैं लेकिन फिल्वोले का गोंदी मंगाई हूं लेकिन सर्माइब बच्ती को दूद्पी तुछ हैं हुर एक सवाल है सर मैं गौन सियावी हो जायतुन का नमिक भी ले ले सकती हूं क्या निए उसके साथ है ठकलिप तो नहीं होती हुटी मेरे बच्ची की ठीक दीक है इतियाद के तौर पर आप एक खुराक लिया करिए और पैसे कोई नुक्सान तो नहीं होता है लेकिन फिर भी अधियाद के तौर पर गौन सिया भी खुराक लें और गौन चिलगोजा भी खुराक लें और यह सिर्का भी आप एक खुराक ले सकते हैं आपको फाइदा शुरू हो गया है बहुत जल्द आप पुरी तरह तंदर थोना आपका पूंकिन है बात नेक्स्कॉलर से स्वागत है आपका इस्वरिंदर जी सुरिंदर जी आपका सवाल हांजी रहे हांजी बोली यह दवाई आप पहुंच गई हांगे सवाल क्या है अब दोनों ले सकते हैं दिखे गौन सेया आदा ग्राम या उस से कम इस रो मैटेरियल को पाउडर बना लें एक चुटकी या दो चुटकी नाज़ते के बाद पानी से बगर चर्बी के दूसरे ले सकते हैं और ये जैतून का सिर्का भी दो बार ले सकते हैं कम असकम एक बार जरूर लिज़े रात को पानी में मिलाकर तील छोटे चाय के चम्मच जिसे टी स्पून कहते हैं आप लेना शुरू करें, दिन में एक बार या दो बार, तो आपको फाइदा मुम्किन है. सफेद दब्बे हो रहे हैं, कितनी उमर हैं, कब से हो रहे हैं, अरे यहीं कुछित माइने से, खीक है, उमर, और देखिए यह बहुत खैल लगी है अपना, और अनिमल फैट कुछ दिन के लिए छोड़ दीजे, अनिमल फैट में दूद, घी, मक्षन, और मास, यह छोड़ दी और देखिए, एक दवा आती है, जिसे बापची कहते हैं, बापची, खुझबुदार होती है, मेथी की तरह होती है, और खुझबुदार होती है, काला काला रंग होता है, मेथी से भी ज्यादा खुझबु होती है, बापची सो ग्राम लें, और मेथी सो ग्राम, बापची इलाज है अगर आप सालवा इलाज कर सकते हैं तो यह निसका आपके लिए काफी होना चाहिए हर्याना से अगले कॉलर रमेश ना हमारे साथ है स्वागत है आपका है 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 हलो हान जी कि आपको पेट की तकलीफ है और बहुत ज्यादा है तो एक निसका बना लिजए सौफ दो सौग्राम आवला दो सौग्राम मेथी दो सौग्राम फिर बोलता हूं सौफ दो सौग्राम आवला दो सौग्राम मेथी दो सौग्राम और सौग्राम रसाइन आता है एक जैतून का रसाइन इसे जैतून का नमक भी कहते हैं अस्टेक जैतून भी कहते हैं यह सौग् खरीद के पाउडर बना लें इन सब के साथ और आदा आदा चमच दो से तीन वक्त तक खाये करें आपकी पीट की परिशानी ठीक होना मुम्किन है नेक्स्ट कॉलर राम प्रसाद जी सहरन पूर से स्वागत है आपका नमस्कार बोलिए अधा बताई ये क्या सवाल है टेट में सब के सारी पिस्म खराब है और plus फिसाब के अब बहुत जाए हाता है औच्छा और और कुछ तो Zahlen कहता है बहुत हो जाती है not the पिसाब के लोगने में होजाआ है तेट मेरा बहुत खेर वाँ जाना ही है तो फिसाब बहुत हो जाना हीै यह दबा तो रोकना नहीं, आप 5-6 महीने लगेंगे इसमें फाइदे के लिए, अगर पेट की और पिशाब की समस्या है, तो एक आता है कलोंजी का नमक, कलोंजी का नमक, इसे रसायन कलोंजी भी कहते हैं, एस्टेक कलोंजी भी कहते हैं, 100 ग्राम खरीद लें, और दो की पानी मिलाकर रोजाना पिलिया करें, एक बार या दो बार, तो यह फॉरण आपको फाइदा शुरू करेगी, और यह 100 ग्राम में खरीद लेंगे, तो आपके रोक के लिए काफी होनी चाहिए। हाथ पेरों में जलन रहती है, ठीक है, देखिए, यह जलन काफी देर में जाती है, 6-7 महिने आप इलाज करें, लगातार, और यह जलन, देखिए, काफी मुश्किल होता है, लेकिन ठीक होना मुम्किन है, गौन स्या असली ले लें, यह नकली बहुत मिलता है, और अधा-धा गिराम, सुबह, शाम, नाश्ते के बाद और रात को खाने के बाद खाये करें, और 6-7 महिने लग सकते हैं, अगर इतना सयम कर सकते हैं, तो आप यह इस्तमाल करें, आपको फाइदा मुम्किन है. ग्वालियर से नेक्स्ट कॉलर अरविंद जी, स्वागत है आपका, नमस्कार, अधार, नमस्कार अधार, अधार अधावर साब, पर्माईए, यहां आपको बहुत और देली बात को ही है, जी, डिप्रेशन की प्रॉब्लम एक तो आपको, पेट की दिक्कत है, जी, अच्छा, ठीक है, कोई भी दवाई लेते हैं, तो आपको असरदार नहीं लगती है, आपकी एज क्या है, अच्छा, ठीक है, ठीक है, आपको लूज मोशन लग जाते हैं, एक बार उम्र बता दीजिए, फिफ्टी, फिफ्टी, जी, दवाई लेते हैं, तो लूज मोशन लग जाते हैं, डिप्रेशन है, डिप्रेशन भी है, अदिखिए, एक निसका मैं बताता हूँ, और जितना आप को सूट करें, उतना लेना, मेथी, सौफ, धनिया, ये दो दो सो गिराम लेकर पाउडर बनाएं, और इसमें सो गिराम, सो गिराम इसमें गौन मौरिंगा सफेद, गौन मौरिंगा सफेद मिलाएं, और इसका पाउडर बनाके, आदा आदा चम्मच खाने की कोशिश करें, खाने से पहले या खाने के बाद, पानी के साथ, तो इससे आप जरुरत पढ़े तो कम भी कर सकते हैं, आदा चम्मच में इसे भी आदा कर सकते हैं, क्योंकि आप पेट के रोगी हैं, जितना आपको सूट करें, उतना लेना, और ये खतम होते होते, आपकी दोनों समस्चाएं का निदान मुमकिन है. जम्मु से नेक्स्ट कॉलर रजनी शर्मा जी, स्वागत है आपका? आप जी. बताईए. नमस्कार माडम. नमस्कार. आप जी. बोलिये. एकीम साथ इसे बात पिली हैं? जी. आद आप, बताईए. क्या सवाल हैं? आप जी. परनाम जी. हुमारे गुपनों में बड़ा दर्द है. जी. कब से है और कितनी एज है? हमारी फिट्टी सी है. पांच से साथ से खर. मैंने सब्दर में दिली में दिखाया था. आपरेट के लिए बताया था उन्होंने और फिर हमने वो ग्रीस वाले इंजेक्शन होते हैं, वो लो आए थे. जी. चीकिए. चो देखिए, कुछ करने की ज़रूत नहीं. सिर्फ आप विश्वास करें. और जहां पांच-दस साल से आप परिशान हैं, वहां पांच महीने युनानी को दे दें. युनानी एक साथ फायदा ने करती. दस बीस परसेंट, तीस परसेंट एक महीने में फायदा होता है. अगर आप इस बात के लिए तयार हों, तो ना इंजेक्शन की ज़रूत, ना उपरेशन की ज़रूत. एक कैपसूल आता है, कैपसूल टी केर, टी फोर टाइगर. कैपसूल टी केर, सुबह नाच्टे के बगएर चर्बी के दूस से, पानी से, या शूगर नहीं तो जूस से भी ले सकते हैं. जैसे आपको आसानी है, तीनों से फायदा करता है. सुबह नाच्टे के बाद एक कैपसूल टी केर और रातों खाने के बाद लें. और शायद पांच साथ दिन कुछ फायदा ना हो. ए एक महीने में, अगर आपको इत्मिनान आए के आपको दस बीस परसेंट फायदा हो गया, तो फिर आप पांच से महीने इलाज करेंगे. अगर पूरा भी फायदा हो जाए एक महीने में, किसी को बहुत जल्दी फायदा हो जाता है, तब भी पांच से महीने इलाज करना है. म जि Tubman जे नंचार जी क्या नाम है कहां से बात कर रही हैं? विय एपिस दिश्ट्रिक मेंधे उनना तो परमैद पर लए कि अच्छ ठीक आपका सबाव क्या है? सुलिमान जे न्चार जी सुलfa जी मैं सुन रहा हूं मैं सुन रहा हूं में बता यह क्या सवाद है? कि नमस्ट कर दी हमने फॉन तो कर दो आई भी गॉंट किया तो मंगवा लिया जी हम फिर होना अब डेर सो ग्राम गॉंट किया इसमें और क्या-क्या डालने कि जी क्या तकलीफ है आपको दर्द है क्या अधी इन्य डिस्क ट्रॉलम कें देनी ठीके ठीके बिटा अधी कुछ नहीं भी डालेंगे तो यह फाइदा करता है इसको रॉ मैटेरियल है यह इसको पॉडर बना लिजए और एक या दो चुटकी रोजाना नाश्टे के बाद यह चुटकी है ना नाश्टे के बाद और खाने के बाद आप इसे ले सकते हैं जरा चिपकता है जबान में तो गो कड़वा बहुत होता है पानी मिला कर भी ले सकते हैं शहद में मिला कर भी ले सकते हैं काफी कड़वा होता है लेकिन फाइदे में भी ऐसा ही तेज है एक दो चुटकी सुबा एक दो चुटकी शाम जैसे आप चाहें इसे खालिस भी इस्तमाल कर सकते हैं यानि कुछ मिलान फाइदा देता है और नाम मेरा हो जाता है कि मैंने आपको अच्छी दवा बता दी उसी से आप मदद मांगे और ये शुरू कर दीजे वेस्टन ट्वाइलेट का परियोग कीजिए महनत मत कीजिए कुछ दिन के लिए तो आपको फाइदा मुम्किन है दिली से अगले कॉलर इ हैं 18 साल हैं 18 साल में दर्द करते हैं कमर की ये हिम्मत आप कोई अगर ऐसा गैब खेलते हैं या वेट लिफ्टिंग करते हैं या स्पोर्स में भाग दोड़ का कुछ करते हैं उसे फॉरन रोग दीजे और कैप्सूल टी केर सुबा शाम लगातार कई महीने तक खाईए वज अगले कॉलर से स्वागत है आपका सुभाज जी इस दूसरे बाग करना है जी आदावध भाई बताईए क्या सवाल है मेरे पेट में ये पेट में कब से रेता है ये ये और या ये एक महीना करी होंगा दवाई ये तुली होंगी आपने और एक दवा मैं बता रहा हूं बेल का मुरब्बा आता है पत्थर बेल आती है जिसका शर्बत पीते हैं पीली पीली होती है खोपड़ी की तरह उसका मुरब्बा आता है अभी वो तो मिलेगी नहीं बेल का मुरब्बा हरीद लीजे और उसका एक पीस, तीन चार इंच का रोजाना सुबह, खाली पेट और रात को सोते समय खाया करें, आप बहुत जल थीक होने वाले हैं. Next caller है, मौनिका मुरादाबाद से, स्वागत है मौनिका जी. हाँ जी मैं मैं मौनिका बोलती हूँ, नमस्ते मैं, तर नमस्ते. मैंने बताया हूँ, इसकिन का इस इलाज था, सोडा, तो चुट्की बड़ सोडा, मैं रोज सुबह शाम ले रही हूँ. तो उसकी वज़े से मेरे जो स्किन पे हाटों की तरफ ब्लैक हो गया था, वो सही हो गया है, काफी हद तक चला गया है, लेकिन मैं सोची भी तर बता रहे थे, कि एक गोन मोरिंगा लेने से भी चेहरा फाफ होता है, तो क्या मेरी एक चालिस साला में ले सकती हूँ? बहुत प्यारी बच्ची हैं आप और आपको वगवार ने फाइदा भी दिया, अच्छा ये एक ही चुटकी एक बार लिया करिये, बस दो बार नहीं ले सकते, ज्यादा हो जाता है, कभी कभी नुकसान भी देता है, इसकी तादा एक ही चुटकी है, और गॉन मोरिंगा ले लैंगे तो ये चेहरे के ताज़की लाता है, चीपे दूर करता है, बालों को बढ़ाता है, और महिलाओं के लिए भी और बच्च दूसरे मेल और फीमेल के लिए, दोनों के लिए अच्छा है, आप चाहें तो ले सकते हैं, लेकि इसकी तादाद आदा गिराम एक बार या जादा जादा दो वाले आपको फायदा मुम्किन है